जब से लॉकडाउन ये हुआ है और बीमारी हुई है, एक दूसरे से लोग धंधे व्यापार से से बंद हो गए हैं। लोगों के जो दैनिक जो नियमित जो लोग कमाने खाने वाले थे उनके धंधे पानी सब बंद हुए हैं। तब से मैं ये यहाँ ये साईं धाम में, ऐसे साईं धाम में बारह मास तीन सौ साठ दिन यहाँ अन्य क्षेत्र चलता है शाम के सात बजे, जिसमें एक सौ पच्चीस सौ आदमी भोजन करते हैं। कि लॉकडाउन होने के बाद में क्योंकि यहाँ एकत्र नहीं रख सकते थे लोगों को, जिससे बाईस मार्च से मैं ये नियम किया हूँ मेरे मन मेरे मंदिर साईं धाम मंदिर से कि सुबह पूड़ी साग और बनाने बना बना के और सभी जगह मैं बांटने भेजता हूँ, जिसमें हज़ार ग्यारह सौ आदमियों का भोजन भेजता हूँ। शाम के कड़ी खिचड़ी, कभी कड़ी साग, ऐसे मेरा दैनिक ये भोजन सेवा चल रही है। और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि हे भगवान, हे अन्नपूर्णा माता, इतनी शक्ति दीजिए कि लोग देने को टुकड़ा भला, लेने को हरिनाम, लोगों को भूखे न रह सके बेचारे। दूसरे तो उनके मदद रूप नहीं बन सकते, लेकिन एक पेट का मारा हुआ व्यक्ति उसको भूख से न रह सके, ये मेरा प्रयत्न है। इसलिए मैं साईं धाम से नित्य दोनों टाइम भोजन बनाए के और मेरे मंदिर के सभी स्टाफ साथ में मिल के बना के और यहाँ से गाड़ी जाती है, सबको देने दे आती है। भगवान से ऐसी प्रार्थना करता हूँ कि ये भगवान जल्दी ये रोग से मुक्ति मिले। और लोगों से भी यही मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप जितना संयम बरतेंगे, जितना घर पे एक अकेले साथ में परिवार के साथ रहेंगे, दूर नहीं जाएंगे, बाहर नहीं जाएंगे, धंधे नहीं जाएंगे, बाहर नहीं निकलेंगे, तो वास्तविक ये रोग जल्दी भागेगा और आपको रोग से मुक्ति मिलेगी। इसलिए मेरे दरेक भक्तों को, सभी भाइयों को ये अपील है कि आप घर पे बैठ के पूजा आराधना वंदना करें, वही भगवान की ये पूजा है, वही आपका देखो सार्थक होगा। और भगवान से ये दवा और दुआ घर पे बैठने के बाद में परिवार के साथ में भगवान की आराधना करें और भगवान की वंदना करें, जिससे रोग से आपको मुक्ति मिले। और इस संकट के समय भगवान को जरूर याद ना करना याद करना चाहिए। हनुमान जी महाराज से आपको प्रार्थना करना चाहिए। पहले मैं भी बोल चुका हूँ कि नासे रोग हरे से पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। नित हनुमान जी महाराज से प्रार्थना करना चाहिए। हनुमान जी महाराज एक ऐसे देवता हैं कि सभी रोगों का निवारण करते और संकट से निवारण का वो देते हैं। ऐसी सभी लोगों से मेरी अपील है कि घर पे रह के आप घर पे संयम से रहें और संयम का परिवार के साथ में संयम का पालन करें और अपने घर पे रहें, ऐसी प्रार्थना करता हूँ।